हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? Hope you all are fine. Students, as you know, we have started short stories of class 6 subject English. Today we will discuss story number 4, that is Rustum and Sohrab. Okay? बच्चे, आज हम Rustum एंड Sohrab जो Short Story है इसको डिस्कस करेंगे। स्टोरी के ऊपर जाने के पहले, स्टोरी पे पहुँचने से पहले हम क्या करेंगे, स्टोरी का ओवरव्यू देख लेंगे। जैसे है क्या लिखा है ओवरव्यू में, हम आज पढ़ेंगे। कहते Rustum and Sohrab is a tragic story from Persia. Rustum is a Persian hero and one of the favourites of King Kaikous. बच्चे, एक्चुअली में ये जो स्टोरी है Rustum एंड Sohrab, ये उस समय की है जब ईरान को पर्शिया के नाम से जाना जाता था। पुराने जमाने में जो इस समय ईरान है उसको पर्शिया के नाम से जाना जाता था। Rustum एंड Sohrab वहां की स्टोरी है। रुस्तम वहां के एक बहादुर सैनिक हुआ करता था, Sohrab आगे रुस्तम का बेटा होता है। ठीक है, तो रुस्तम की जो मदर है, उनके न-, अ, रु-, अ, रुस्तम की जो वाइफ है उसका नाम तनीमे है। Sohrab किसका बेटा है? रुस्तम और तनीमे का। तनीमे तारतार की प्रिंसेस है, उसकी, अ, अ, प्रिंसेस होती है तारतार की, और वो रुस्तम की वाइफ है और उन दोनों का बेटा है Sohrab। ठीक है, तो क्या होता है, कहते हैं पर्शियन हीरो है Rustum. Rustum and Sohrab never meet in the life line until on the battlefield. कहते हैं रुस्तम और Sohrab है वो कभी भी अपनी जिंदगी में एक दूसरे से मिले नहीं, पूरी जिंदगी वो एक दूसरे से नहीं मिलते। अम, वो कब मिलते हैं? जंग के मैदान में मिलते हैं। बाप बेटा अपने एक दूसरे से उनकी जो मीटिंग होती है वो जंग के मैदान में होती है, वो भी कैसे एक दूसरे से फाइट करते हुए। दो, as no one else dares to dares to fight Rustum, Sohrab is sent to fight with the legendary Persian hero. कहते किसी में इतनी हिम्मत नहीं कि वो सौर-, अ, रुस्तम से मुकाबला कर सके, उसके साथ फाइट कर सके, लेकिन जो Sohrab है वो पर्शियन हीरो जो रुस्तम है उसके साथ, अ, फाइट करने के लिए जाता है। Though Sohrab know that he is Rustam's son, tragically Rustam doesn't know this fact who stab Sohrab to death. कहते जो Sohrab होता है वो तो जानता है कि वो रुस्तम का बेटा है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि वो इस समय जिसके साथ फाइट कर रहा है वो सो-, रुस्तम ही है। लेकिन दूसरी ओर जो रुस्तम है उसको तो बिल्कुल नहीं पता कि उसका कोई बेटा भी है, और जो Sohrab है वो अपने पिता के हाथों मारा जाता है, वो उस मौत के घाट उतर जाता है अपने पिता के हाथों, रुस्तम के हाथों। तो क्या इस ये था बच्चे कहानी का ओवरव्यू। आगे हम देखते हैं, स्टोरी को स्टार्ट करते हैं, इसको अब डीपली जाके इसको अच्छे से पढ़ते हैं क्या लिखा है आपकी बुक में। कहते long ago there lived in Persia now Iran a great soldier called Rustum. कहते एक लंबे समय की बात है जिसको अब ईरान के नाम से जाना जाता है पर्शिया। पर्शिया जिसको पहले पर्शिया बोला जाता था, अब ईरान के नाम से जाना जाता है। वहां एक महान बहादुर सैनिक हुआ करता था जिसका नाम था Rustum. He was so brave and fearless and he had so often saved his country from foreign invasion that he was called the shield of Persia.
कहते वो बहुत बहादुर और निडर था। ब्रेव होता, बहादुर, फियरलेस होता, निडर, जिसको किसी का डर ना हो, निडर था कौन? Rustum. तो उसने बहुत बार अपनी कंट्री को फॉरेन इन्वेजन से बचाया था। फॉरेन मतलब दूसरी कंट्रीज थी, उनकी, आ, उनके इन्वेजन से बचाया था। इन्वेजन होते हैं बच्चे अटैक, हमलों से बचाया था। किसने? Rustum ने अपनी कंट्री को बचाया था फॉरेन के इन्वेजन से, ठीक है। उसकी कंट्री कौन सी थी? पर्शिया, जो इस समय ईरान है। That he was called the shield of Persia. तो कहते हैं इसी वजह से उसको शील्ड ऑफ पर्शिया बोला जाता है। शील्ड होता है मतलब ढाल, किस चीज की ढाल, ढाल मतलब जो चीज किसी को, वो किसी को किसी चीज से बचाए, मतलब कि प्रोटेक्ट करे, कोई ऐसी चीज या कोई ऐसा पर्सन जो किसी को बचाता हो, प्रोटेक्ट करे, उसको बोलते हैं शील्ड। तो Rustum को शील्ड ऑफ पर्शिया बोला जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ की जो पर्शिया की जो जनता होती है उनका मानना और वहाँ के राजा का भी मानना है कि जब तक Rustum हमारा सैनिक है तब तक हमारे पर्शिया को कोई हरा नहीं सकता, ना ही पर्शिया के ऊपर कोई जीत हासिल कर सकता है, तब तक पर्शिया सेफ है जब तक Rustum है। तो Rustum को अपना शील्ड मानते हैं, शील्ड ऑफ पर्शिया इसलिए उसको बोला जाता है। The enemies, enemies who try to invade the country fled in fear with when they hear his war cry Rustam. कहते हैं जो दुश्मन होते हैं जब वो उसकी आवाज सुनते हैं Rustum की जंग के मैदान में, जब Rustum आता है तो जोर से गरजता है, चिल्लाता है, इस तरह से गरजता है जैसे कोई शेर दहाड़ता है। तो जैसे ही दुश्मन उसकी आवाज सुनते हैं तो वो डर के मारे ही मैदान छोड़ के भाग जाते हैं, वो उसके नाम से ही डर जाते हैं, उसकी आवाज से ही डर जाते हैं। इतना बहादुर था Rustum, Rustum का इतना खौफ था लोगों में कि लोग उसके आवाज से ही डरते थे। दुश्मन कभी भी सोचते नहीं थे कि पर्शिया के ऊपर अटैक किया जाए, पर, पर जो उसके दुश्मन होते वो सोचते थे कि पर्शिया को हम नहीं हरा सकते जब तक Rustum वहां का सैनिक है। अगर हमें पर्शिया को हराना है तो किसको खत्म करना होगा? Rustum को खत्म करना होगा। ये बात होती थी, अ, पर्शिया के दुश्मनों के माइंड में। तो कहते हैं Persia is safe as long as Rustam leads our country, said Kaikous the king of Persia. कहते जो पर्शिया का किंग था उसका नाम कैकोस था। तो वो कहता था कि जब तक Rustum हमारा सैनिक है, हमारे सैनिकों को, हम, अ, जो लीडर जो Rustum है, जब तक तब तक पर्शिया को कोई हरा नहीं सकता, तब तक पर्शिया क्या है, सुरक्षित है। No enemy dare threatens us, if any does, she shall, uh, he shall suffer a crushing defeat. कहते किसी दुश्मन में इतनी हिम्मत नहीं कि वो हमारी कंट्री को खतरा पहुंचा सके, नुकसान पहुंचा सके। अगर वो पहुंचाने की कोशिश भी करेगा कोई भी दुश्मन तो उसको एक बुरी हार का सामना करना पड़ेगा। Unless, unless Rustam is killed, our armies can never hope to see victory, the enemies of Persia used to say. कहते जो, अ, एनिमीज होते थे, पर्शिया के दुश्मन थे, वो कहते थे कि जब तक Rustum है तब तक हम, अ, पर्शिया के ऊपर जीत हासिल नहीं कर सकते। ये किनका कहना था? ये पर्शिया के दुश्मनों का कहना होता था। कहते once In the course of his trials travels Rustam met a Tartar princess called Tanime. They fell in love with each other and married. कहते हैं एक समय की बात है, बहुत एक यात्रा के दौरान Rustum जो है वो एक तारतार की प्रिंसेस से मिलता है जिसका नाम तनीमे होता है। तो वो एक दूसरे के साथ प्यार में पड़ जाते हैं, फिर बाद में वो शादी कर लेते हैं। However Rustam was not able to live with his wife for a long time. कहते हैं उन्होंने शादी तो कर ली, लेकिन जो Rustum था वो अपनी वाइफ के साथ रह नहीं पाया काफी लंबे समय तक। द, जब उनकी शादी हो जाती है तो the king of Persia soon sent for him because he didn't feel safe unless Rustam was in his kingdom to protect and defend it. कहते हैं जो किंग होता है उसकी शादी के बाद Rustum को एक बुलावा भेजता है और Rustum को बुला लेता है। क्यों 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 बुलाता है किंग? वो सोचता है कि अगर Rustum हमारे किंगडम में नहीं रहेगा तो हमारे किंगडम को खतरा हो जाएगा। वो क्या करता है, अपने आप को खतरे में फील करता है। वो कहता है जब Rustum आएगा तभी हम सुरक्षित रहेंगे। तो वो Rustum को अपने पास बुला लेता है। कौन बुलाता है? किंग ऑफ पर्शिया कैकोस जिसका नाम। कहते हैं so Rustam had to go away from his wife who was in then in the family way in the family way. It was uh, with great sorrow that he parted from her because it might be many years before he saw her again. कहते हैं जब Rustum को बुलावा आया किंग कैकोस के द्वारा कि किंगडम में वापस आ जाओ, तो Rustum के लिए बहुत मुश्किल हुआ। क्यों? क्योंकि उस समय वो अपनी फैमिली में था, फैमिली के साथ रह रहा था, अपनी वाइफ के साथ रह रहा था। तो इसके लिए बहुत ही दुख हो, दुख, उसे बहुत दुख होता है दूर जाते हुए, पार्टेड होता है दूर होना, तो अलग होने में उसको बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत दुखी होता है। क्यों? क्योंकि अब कई सालों लग जाने थे उसको कि वो अपनी वाइफ को दोबारा देख सके, उसको मिल सके, क्या पता कभी मुलाकात ना ही होती। कहते at the parting time he gave her a precious stone and said when you become a mother tie this stone on the child's arm and keep our marriage a secret. कहते जब वो अपनी वाइफ से पार्टेड होता है, अलग होता है, तो वो अपनी वाइफ को एक कीमती पत्थर देता है। उसको बोलता है कि जब तुम माँ बनोगी, जब हमारा बच्चा होगा, तो तुम उसकी बाजू के ऊपर ये कीमती पत्थर बांध देना और हमारी जो शादी है इसको सीक्रेट रखना, गुप्त रखना, किसी को बताना मत। तो कहते in due course a son was born to Tanime. कहते फिर इस दौरान जब Rustum चले जाते हैं उसके बाद तनीमे के घर एक बेटा होता है जिसका, तो फिर Tanime knew that when the boy grew up Rustam would be eager to have him follow in his footsteps. तो, तो तनीमे को ये बात पता थी कि अब बेटा हुआ है, जब बेटा बड़ा होगा तो जो Rustum है वो बहुत ही उत्सुक होगा अपने बेटे से मिलने के लिए, वो और वो चाहेगा कि जिस रास्ते पर मैं हूँ मेरा बेटा भी उसी रास्ते पर चले। Unless she hid from Rustam the fact that their child was a boy, he would certainly take away the child. कहते वो कहते तो फिर जो तनीमे होती है वो सोचती है कि अगर मैंने बता दिया कि बेटा हुआ है तो वो Rustum उसी को अपने ही रास्ते पे चलाएगा। तो वो क्या करती है, वो ये बात Rustum से छुपा लेती है कि हमारे घर में बेटा हुआ है, और वो अपने बेटे को लेकर दूर हो जाती है Rustum से। She would then lose her lose her son and she had lost her husband. कहते अगर उसको पता चल गया कि बेटा हुआ है तो वो बेटे को ले जाएगा और अपने रास्ते पे चलाएगा। तो वो नहीं चाहती कि जिस तरह से उसका हस्बैंड उससे दूर हो गया और उसका बेटा भी उसी तरह उससे दूर हो जाए, इसलिए ये बाराज वो और Rustum से छुपा लेती है और वो Rustum को So Tanime sent word to Rustum that the child was a daughter. तो जो तनीमे होती है वो मैसेज भिजवाती है Rustum को कि हमारे घर में बेटी पैदा हुई है। फिर क्या होता है इसके बाद Tanime Tanime never uh, named her son. Tanime named her son Sohrab, which means child of many smiles. Sohrab grew up into a brave and handsome boy. He learned to use the sword and shield and became skilled skilled in the arts of war. For miles around there was no one who could who uh, could compete with him in feats of uh, swordsmanship. कहते जो तनीमे है वो अपने बेटे का नाम रखती है सौरभ। सौरभ का मतलब होता है बच्चों की मुस्कुराहटें। तो Sohrab जब बड़ा होता है तो वो एक बहादुर और एक हैंडसम लड़का बन जाता है। He learn to use the sword and shield. कहते वो भी अपने पिता की तरह तलवारबाजी में निपुण हो गया, तलवार तलवार की कला उसने भी सीख ली। तो उसने वार जो युद्ध करने की कला है उसको भी सीखा। For miles around miles around there was no one who would compete with him in feats of swordsmanship. कहते हैं उसके आसपास दूर दूर तक कोई भी मीलों दूर तक कोई भी ऐसा इंसान नहीं था जो कोई भी उसका मुकाबला कर सके, जो उसका तलवारबाजी में मुकाबला कर सकता हो। इतना बहादुर बन गया था Sohrab. वो भी एक अपने पिता की तरह बहुत ही बहादुर था। कहते हैं one day there came to the there came to the that country a young warrior who had fought in distant land distant lands. He challenged Sohrab to single combat. Sohrab uh, readily agreed to fight with him. As they were getting ready for the combat, the young soldier said to Sohrab, Before we fight, tell me your parentage. I don't fight in uh, single combat with anyone, anyone who is of low birth. The man who had gathered round looked at Sohrab. None knew exactly who Sohrab's father was. कहते फिर एक दिन क्या होता है कि जहाँ Sohrab जिस जहाँ का राजकुमार था वो तार तार का था। क्यों? क्योंकि उसकी मदर जो थी वो तार तार की प्रिंसेस थी। तो Sohrab अपनी मदर के साथ तार तार में ही रह रहा था। तो कहते उस आ, क्या है उस कंट्री में क्या होता है, उस एरिया में क्या है कि एक यंग वॉरियर, एक एक यंग जवान सैनिक आता है और वो ललकारता है कि मेरे साथ कोई आके फाइट करे। तो Sohrab जो है वो उसके साथ सिंगल कॉम्बैट, सिंगल कॉम्बैट मतलब उसका मानना था कि वो कोई मेरे साथ अकेला युद्ध करे। तो जो Sohrab होता है वो उसका चैलेंज कर लेता, स्वीकार कर लेता है। Sohrab readily agree to fight with him. कहते हैं जो Sohrab होता है वो मान जाता है कि वो उसके साथ फाइट करेगा। As they were getting ready for the combat, कहते हैं जैसे ही Sohrab कम्बैट के लिए, युद्ध के लिए रेडी हो रहा होता है तो young soldier said to Sohrab, कहते वो जो यंग वॉरियर था जिसने चैलेंज किया था तो वो Sohrab से कहता है कि before we fight tell me your parentage. कहते कि हम इससे पहले कि हम अपने फाइट स्टार्ट करें पहले मुझे आप अपने पेरेंटेज बताओ, अपने माता पिता का नाम बताओ। I don't fight in single single combat with anyone who is of low birth. कहते मैं उनके साथ फाइट नहीं करता जो एक मामूली हूँ, तो मतलब कि मामूली माता पिता के बच्चा हो उससे मैं फाइट नहीं करता। मुझे आप अपने माता पिता का नाम बताएं, पेरेंटेज बताएं। The man who had gathered round looked at Sohrab. कहते जो Sohrab के आसपास जो उन्होंने घेरा हुआ था इर्द गिर्द जो भी लोग थे वो सारे सौरभ की ओर देखते हैं। None knew exactly who Sohrab's father was. कहते उनमें से कोई नहीं जानता था, किसी को पक्का नहीं पता था कि सौरभ के पिता कौन है। Sohrab so Sohrab, who didn't know the secret of his birth, hung his head in shame. We shall meet at dawn tomorrow, he said to his opponent and went away. कहते जो सौरभ जो आ, आ, सौरभ खुद भी नहीं सीक्रेट को नहीं जानता था, जो नहीं जानता था कि उसका बर्थ का, जो उसके जन्म का क्या राज है, तो वो अपना सिर है वो सिर को शर्म से झुका लेता है। फिर वो अपना जो ओपोनेंट है, अपोजिट जो दुश्मन है जिसके साथ उसने कम्बैट जो फाइट करनी थी, वो उसको बोलता है कि हम अगली सुबह मिलेंगे, कल सुबह मिलेंगे, उसको बोल के फिर बाहर से चला जाता है। He hurried He hurried home straight away and said to his mother, Mother, you have hidden from me the name of my father all these years. Unless you tell me at once who my father is, you will see me dead. तो फिर जो अपनी मम्मा के पास, जो अपनी मदर के पास जाता है बहुत जल्दी में, और मदर से पूछता है कि मदर, आपने मुझसे बहुत सालों तक छुपा रखा कि मेरे पिता कौन है, अब जब तक आप मुझे मेरे पिता का नाम नहीं बताएँगे, तो अगर नहीं बताएँगे तो मैं आप मेरा मरा हुआ मुँह देखेंगे। Then he told his mother what the young soldier has said. फिर उसके बाद वो बताता है अपनी मदर को कि जिस यंग सोल्जर से वो फाइट करने के लिए गया था तो उसने उसको क्या बोला। तो I had, I have had reason to hide the name of your, ये सब सुनने के बाद उसकी मदर बोलती है I have had reason to hide the name of your father from you my son, but I will tell you his name now, said Tanime. कहते तनिमे जो उसकी मदर होती है सौरभ की, वो उसको बोलती है कि बेटा मेरा पास एक कारण था कि जिस वजह से मैंने तुमसे तुम्हारे पिता का नाम छुपाया, लेकिन अब मैं तुम्हें अब, अब तुम्हारे पिता का नाम बताती हूँ। You are the son of the great Rustam, the shield of Persia. तो फिर उसको बताती है कि तुम रुस्तम के बेटे हो जिसको शील्ड ऑफ पर्शिया कहा जाता है, तुम ग्रेट रुस्तम के बेटे हो। When Sohrab heard these words, his heart was, was filled with pride. Rustam, I am the son of Rustam. Oh, why did you hide this from me all these years? Let me now go and announce my father's name and, uh, fight my challenger. तो फिर जब सौरभ सुनता है, ये शब्द सुनता है अपनी मदर से कि वो रुस्तम का बेटा है, तो वो गर्व फील करता है। वो कहता है रुस्तम तो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि मैं ग्रेट रुस्तम का बेटा हूँ, आपने ये इतने सालों तक क्यों छुपा रखा? चलो अब मुझे सबको बताने दो कि मैं रुस्तम का बेटा हूँ और मैं उस ग्रे जो चैलेंजर है उसके साथ, साथ जाके फाइट करता हूँ। फिर क्या करता है, at dawn the next dawn the next day Sohrab met his challenger at the place of combat and announce, I am Sohrab son of Rustam the shield of Persia, I accept your challenge, are you ready to fight? तो वो सौरभ जो है वो अगली सुबह जाके चैलेंज चैलेंजर को पास जाता है और बोलता है, अनाउंस करता है कि मैं सौरभ का सौरभ हूँ, रुस्तम का बेटा, जिसको शील्ड ऑफ पर्शिया कहा जाता है, मैं तुम्हारा चैलेंज स्वीकार करता हूँ, क्या तुम मेरे साथ फाइट करने के लिए रेडी हो? तो कहते हैं at the very sound of Rustam's name Sohrab's opponent lost courage, he hastily withdraw his challenge, such was the fear that Rustam name inspired. कहते फिर क्या होता है, जब Rustum का नाम सुनता है उसका अपोनेंट, Sohrab का अपोनेंट, तो वो अपना जो है हौसला गवा देता है, वो डर जाता है, फिर वो अपने चैलेंज को वापस ले लेता है। तो कहते हैं ये, अ, Rustum का जो डर है लोगों के मन में, तो ये इस तरह से लोगों को, अम, उनके मन में खौफ बना होता है, तो Sohrab को इंस्पायर करता है। Sohrab return home and sent to his mother, I must go in search of my father and father and find him. I shall see out at once, set out at once. His mother begged him not to go away leaving her alone, but finding him determined to go, she said, How will you and Rustum know each other? Your father left me before you were born. कहते हैं Sohrab फिर अपनी मदर के पास जाता है, चैलेंजर से मिलने के बाद मदर के पास जाता है और बोलता है कि मुझे अपने पेरे, मैं अपने पिता को खोजने के लिए जाऊंगा। तो उसकी मदर उसको बोलती है कि तुम मुझे छोड़ के मत जाओ अकेला, लेकिन उसके पक्की डिटर्मिनेशन, दृढ़ निश्चय को देखते हुए फिर उसकी मदर उसको बोलती है कि तुम कैसे पहचानोगे कि Rustum तुम्हारे पिता हैं, वो तो न मुझे तब छोड़ गए थे, अभी तुम पैदा भी नहीं हुए थे, तो वो मुझे अकेला छोड़ के चले गए थे, ना तो उन्होंने तुम्हें देखा है ना ही तुमने उन्हें देखा है, फिर तुम उन्हें कैसे पहचानोगे। बच्चे हम यहाँ तक ही रखते हैं, नेक्स्ट हम अगली वीडियो में देखेंगे। Thank you.